ओध का मतलब क्या है? पूरी पाली भासा में, पूरे पाली सहते में बौध सब्द नहीं है क्योंकि दो मात्रा जो उपर होती है बैर में या पैर में ए के अंदर जो एनक होती है वो पाली भासा के अंदर है ही नहीं यानि पाली में कोई भी जो सद है शब्द है या वर्ड है वो ऐसा नहीं है जिसके उपर दो मात्राइं हो औरत या वैर ऐसा नहीं है एक मात्रा के सारे सारे सद है अगर किसी लिपी के अंदर दो मात्रा हैं तो वो पाली की लिपी नहीं है यानि कि वो जो धमी की लिपी है व पर अरसल ये जो बौध सब्ध है, ये बौध का संसकारित सब्ध है, यानि कि जिसको जानकारी हो गई, बौध हो गया, उसको बौध हो गया है, संसकारित भासा में, मौडिफाइड में, बाद में, बौध का बौध किया गया है, यानि जब कहते हैं, आपको इस बाद का बौ हुआ या नहीं तो बोध से बोध बनाया गया है और ये चुकि बहुत सारे लोग बोध लगाते हैं तो वो बोधी भी लगा सकते हैं बोधी कर भी लगा सकते हैं बोधी मंतु लगा सकते हैं धी मंतु लगा सकते हैं धी मान लगा सकते हैं ये उसके अंदर सारे के सारे चलते ह हैं उसके परयावाथी सब्दा हैं धन्यवाद